Geyser पूरा ओपन होने के बाद फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाता है। ये तीन लीटर का Geyser है। ये फ्रेंड्स हैवल्स कंपनी का तीन लीटर का Geyser. और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है वो थोड़ा ध्यान से समझिए आप। इसमें हम लोग जब भी इसका स्विच ऑन कर रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हो स्विच को ऑन कर दिए और यहाँ हमारा जो लाइट है Geyser का वो जल ही नहीं रहा है। मतलब अगर लाइट नहीं जलेगा तो हमारा Geyser ON नहीं होगा और ऑन नहीं होगा तो हमें गर्म पानी देखने को नहीं मिलेगा। तो कुछ इसी प्रकार का इसमें कंडीशन हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसका सॉकेट बाहर कर दिए। सॉकेट बाहर करने के बाद इस Geyser को हम लोग बाहर निकाल दिए, ठीक है, क्योंकि इंटरनल में कुछ प्रॉब्लम हो गया है। तो इसका कवर को हम लोग पूरा ओपन करेंगे और इसका फिट करने का ही पूरा प्रोसेस प्रोसेस इस video में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो काफ़ी नॉलेजेबल video है, तो video पर बने रहिएगा। सबसे पहले दोनों साइड का हम लोग स्क्रू को ओपन किए। अब हमारा कवर पूरा ओपन हो चुका है। इस प्लास्टिक का कवर को हम लोग ईजिली तरीके से इसको ओपन करेंगे। ज़्यादा आपको ऊंच नीच नहीं करना ताकि आपका कवर का लॉक वगैरह ना टूटे। तो यहाँ हमारा कवर इजीली ओपन हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हो इस टाइप का जो आपको कुछ दिख रहा है यहाँ पर, ये गिलासुल है। गिलासुल को लगाया जाता है ताकि हमारा जो ये टैंक है इसका ये पूरा हीट होने के बाद कवर जो हमारा प्लास्टिक है वो जले नहीं, इसलिए गिलासुल को डाला जाता है। तो कुछ अंदर कंडीशन कुछ इस प्रकार का आप देख सकते हो, काफ़ी पुराना टाइप का लग रहा है क्योंकि ये पुराना है ये Geyser, इसी प्रकार की ये कंडीशन हमें देखने को मिल जा रहा है। तो प्रॉब्लम इसमें ये हो रहा था हमारा Geyser ON ही नहीं हो रहा, पूरा लाइट वगैरह जल ही नहीं रहा है। तो क्यों ये ऐसा नहीं हो रहा है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा एक स्विच है जो कि हमें इसको बोलते हैं कटआउट है जो इस Geyser में रहता है, ठीक है। थर्मोस्टेट रहता है, थर्मल कटआउट रहता है। तो इस गिलासुल को हम लोग पूरा साइड कर दे रहे हैं क्योंकि गिलासुल हटाने के बाद ही हम लोग को कुछ समझ में आ पाएगा इसका कंडीशन क्या है। तो गिलासुल वगैरह को हम लोग हटा दिए हैं। यहाँ पर दो लाइट हमें देखने को मिल रहा है, जो कि अंदर का लाइट रहता है, यही लाइट हमारा अभी जल नहीं रहा था, ठीक है। और ये थर्मोस्टेट है फ्रेंड्स, मैं आप लोग को बताना चाहूँगा ये वाला ब्लैक कलर का। और यहाँ पर राइट साइड में एक और जो है वो थर्मल कटआउट है। बस यही प्रॉब्लम हुआ। इसमें प्रॉब्लम क्या है वो आप ध्यान से समझ ले। ये Geyser को खाली में चलाया गया था, इसको देखिए हम लोग पुश कर रहे हैं। इसको इस तरह से हम लोग पुश करना है ताकि हमारा जो ये ट्रिप कहता है ऑटोमेटिक ये ठीक हो सके। ये हमारा जो है ये एलिमेंट है जो Geyser का पानी को जो गर्म करता है वही एलिमेंट है ये। अगर ये एलिमेंट कभी जब ख़राब होता है तो पानी जब आप इसको छुओगे या फिर नल वगैरह छुओगे तो इससे करंट भी आता है, ठीक है। तो इसमें प्रॉब्लम ये था ये खाली में चला था Geyser, इसी कारण से वो ट्रिप कर दिया था। वो बटन को प्रेस करने से हमारा ये ट्रिपिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अब क्या करेंगे, वो प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दिया, अब हम इसे चेक करेंगे मीटर से क्वान्टिटी वगैरह, क्योंकि बाहर में ही चेक करना ज़रूरी है। हम लोग अर्थिंग वगैरह भी देख रहे हैं कि हाँ हमारा अर्थिंग वगैरह नहीं आ रहा है। ये एक पॉइंट यहाँ छूना है और एक पॉइंट यहाँ टच कीजिएगा तो अर्थिंग हमें बता रहा है कि नहीं है अर्थिंग, ठीक है। यहाँ अर्थिंग हमारा कुछ शो नहीं हो रहा है मीटर में, लेकिन यहाँ पर पॉइंट कुछ शो हो रहा है, देख सकते हो आप। यहाँ पर फेस एंड न्यूट्रल में पॉइंट हमारा शो होगा, आप देखिएगा। तो यहाँ अर्थिंग से शो ना, हाँ फेस न्यूट्रल में कुछ पॉइंट शो, मतलब यहाँ पर हमारा Geyser का कंडीशन सही हो चुका है। अब लोग Geyser को हम लोग क्या किए, पूरा तरीके से पैक कर दिए। जिस प्रकार से हम लोग इसको ओपन किए तो उसी प्रकार से इसे हमें फिट करना था, तो इसलिए हमारा ये फिट हो चुका। अब क्या करेंगे, इस Geyser को हमें ऑन करना है, तो वो प्रोसेस आप ध्यान से समझे। यहाँ पर Geyser हमारा रखा हुआ है, इसको हम लोग सबसे पहले हैंग करेंगे। ये हमारा हैंग हो चुका है। और एक जो पाइप यहाँ देख सकते हो आप, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा राइट साइड का इनपुट का पाइप, वो हमारा ये बल्ब में टाइट हो चुका है, जो इनपुट का पानी। सबसे पहले में हम क्या कर रहे हैं, इसमें पानी भर रहे हैं, क्योंकि पानी भरना बहुत ही ज़रूरी होता है। Geyser में पानी अगर भराएगा और राइट साइड का यहाँ देख सकते हैं हम लोग बल्ब को ओपन कर दिए, पानी भराना हमारा पूरा चालू हो चुका है। यहाँ पर भर गया पानी और जो हमारा आउटपुट पाइप है उसमें से पानी आने लगा है। अब क्या करेंगे, जो बल्ब हमारा जो राइट साइड का इनपुट का बल्ब था उसको हम लोग पहले बंद कर देंगे, तभी हमारा पानी यहाँ से रुकेगा आउटपुट का पाइप से। ये आउटपुट का पाइप देख सकते हो, यहाँ पर रबर नहीं लगा था तो रबर भी हम लोग लगा देते हैं। जब आपका पानी ड्रॉपिंग का प्रॉब्लम आए बल्ब से तो आप समझिएगा ये रबर वगैरह ख़राब हो चुका है, तो उसको भी आप उसको चेंज कर सकते हैं। अब आउटपुट का पाइप हम इसको टाइट कर रहे हैं, तो दोनों पाइप हमारा पूरा तरीके से टाइट हो गया। टाइट इस प्रकार से करना ताकि आपको लीकेज का प्रॉब्लम पानी का ना आए। तो स्लाई रिंच का हम लोग यहाँ पर उपयोग कर रहे हैं, आप भी कुछ इसी प्रकार से इसको टाइट कर सकते हो। तो पूरा पानी का काम कंप्लीट हो चुका है हमारा, पानी Geyser में भर चुका है। ध्यान रहे, पानी जब Geyser में भर जाए तभी आपको सॉकेट में तार डाल के लाइन देना है, पहले आपको लाइन नहीं देना है, क्योंकि इसी तरह का फिर से प्रॉब्लम आ जाए आपका Geyser ट्रिप कर जाएगा। तो जिस प्रकार से मैं आप लोगों को प्रोसेस अभी दिखा रहा हूँ बस इसी प्रकार से करना है। अब हम लोग क्या क्या बल्ब को ओपन कर दिए और हमारा जो नल है इसमें से पानी आने लगा, आप देख सकते हो। तो बल्ब हमारा इसी प्रकार से ओपन हो जाएगा, नल से पानी आने लगेगा। उसके बाद क्या करना है, अब आपको सॉकेट में तार डालना और लाइन देना है। हमारा Geyser ये हमारा ऑन हो चुका है। पहले ये प्रॉब्लम था आपका ट्रिपिंग का, आप देख सकते हो ये प्रॉब्लम ईजिली हमारा सॉल्व हो चुका है। तो यही ड्रिल के बारे में मुझे बताना था, अगर ट्रिपिंग का प्रॉब्लम आए तो किस प्रकार से आप उसे ठीक कर सकते हो। अगर video पसंद आता है तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।